तो गई इस नेक्स्ट कोशन है हमारे प्रफीवी सीए के कोशन पेपर का कोशन नुम्बर फाइब तब इसको हम डिसकस करेंगे कि कौन सा सोलूशन होना चाहिए और क्यों होना चाहिए है तो इसमें बताना है कौन सा सॉल्ट है वाटर की जो हाडनेस होती है इसे पर्मनेंट क्योंटि रिमॉफ कर सकता है तो यहां हमारे चाहीजों ऑप्षन से रख्या है सोडिądh上 कार्गोने sosem chloride सारे सॉल्ट हमारे लेकिन इसका स्ट्च 700 एकाशन होगा mm कावनिट। डेकांट रेट देका हाइड्रेट वह कैसे ही जो स्प्रक्रि mots आइस तो होती है त्युक्षि डेजॉल्ट होते हैं उन्हें रिमूब करने के लिए हमें सोडियूम आपुनेट को एड़ करना पड़ता है वाटर में कैलियुम कार्डी पानेट। वाटर होता है इसमें सालीब से घुल जाता है। तो यह सोडियूम कार्डी होगा वाटर में प्रेजेंट03 magnesium और calcium ions के साथ reaction करेगा और calcium carbonate बनाएगा ठीक है तो जो calcium carbonate होगा वो dissolve नहीं होगा easily soluble नहीं होगा तो उससे वो precipitate बना देगा calcium carbonate के जिसे हम बाद में remove कर सकते हैं तो आपने देखा होगा RO के waters water में white white हमारी एक plate बन जाती है layers हो जाती है white white निकलता है जब हमसे clean करते है filter को तो जो water white white होता हो actually होता है हमारा calcium carbonate तो जब sodium carbonate react करता है water के साथ उसमें जो calcium होता है वो calcium carbonate बन जाता है यानि कि अगर हम बात करें जैसे कि जो reaction है reaction क्या होगी basically calcium ions होंगे हमारे and जो carbonate होगा जो reaction करेंगे तो हमारे क्या बन जाएगा calcium calcium carbonate ठीक है यह बनीगा calcium carbonate बन जाएगा हमारे इसमें और यह जो होगा solid form होगा solid form में होगा solid form होगा जो असानी से dissolve नहीं हो पाएगा water में गुल नहीं पाएगा तो यह इस लिए इसे बात में हमें इसे निकाल सकते है filter करके लेकिन main जो काम होता है हमारा जो इसमें को dissolve जो हमें दिखनी रहे है की calcium ions जो दिखनी रहे हमें water में उसे हमें निकालना है निकालना हो कहते निकालेंगे वो calcium carbonate की help से निकालेंगे fine I hope you like it guys or yeah that's it तो इसका option क्या होगा हमारा option number 3 ठीक है